नमस्कार दोस्तों, welcome back. आप देख रहे हैं Coffee With Sumeet Jain. दोस्तों, कांग्रेस के काले कारनामों की लिस्ट इतनी लंबी है कि हम ग्रंथ लिख दें तो पूरे नहीं होंगे। और सबसे पहले बात शुरू करते हैं सोनिया गंदगी की, उर्फ antoniamaino. ये खानदान, इसका क्या था? ये हमेशा बोलते हैं जाति जाति जाति। आज इनकी ही जाति का उजागर करते हैं कि इनकी जाति क्या है। सोनिया गंदगी की जाति क्या है? ओ भाई, इसका पिता कितनी बार गुंडागर्दी में पकड़ा गया। एक बहुत बड़ा गुंडा था, सबको मालूम है। चोरी हो, you know, pocket मारी हो, ऐसे जुर्मों में कितनी बार इटली की जेल में इसका पिता जाता रहा है। और ये सोनिया गंदगी भी कौन सा धंधा करती थी ये भी आप सबको मालूम है। पोल के ऊपर डांस करती थी, नंगे नाच, कहां पर? यूके में। और ये पूरी बात जब इटली के एक खोजी पत्रकार जेवियर मोरो ने अपनी किताब, जिसका नाम था the red sari, उसके अंदर लिखी, तो यूपीए सरकार ने उस किताब को बैन कर दिया। इस बैन बुक का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां जाकर इस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं। मैंने पूरा इंतजाम आपके लिए कर दिया है। उसके अंदर जो जो लिखा है आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे इस सोनिया गंदगी के बारे में। इसकी जाति तो मैंने बता दी आपको। अब आप सोचिए, जो कांग्रेस बड़ी बड़ी बातें करती है, किसकी? आज़ादी की, जाति की, और वो आ, कहती है कि जो आज़ादी है या आपके बोलने की जो फ्रीडम है, इसके खिलाफ हम रहते हैं, हम तो हर एक को बोलने का हक देते हैं। हाँ, अगर आप मोमिन के खिलाफ कुछ बोलेंगे तो आपको टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और आपको अंदर कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने कांग्रेस के जो ये बड़े-बड़े लोग हैं, यानी कि गंदगी परिवार वाले लोग हैं, इनके बारे में कोई सच्चाई भी लिख दी तो वो किताब ही बैन कर दी जाएगी भारत में। ये है इनकी फ्रीडम ऑफ स्पीच, ये गंदगी फैमिली की। अब आप सोचिए, सुब्रमण्यम स्वामी का नाम सुना होगा, मुझे मालूम है कि लोग उसे बड़े पॉजिटिवली नहीं लेते, मेरे बहुत अच्छे मित्र रह चुके हैं, और उन्होंने हजारों बार antoniamaino उर्फ सोनिया गंदगी, इसकी गंदी सच्चाई इस देश को उजागर करी है, क्योंकि वो इस परिवार के बहुत नज़दीक रहे हैं। उन्होंने पूरे भारत में जगह-जगह घूम घूम कर बड़े-बड़े हालों में हजारों लोगों के सामने सोनिया गंदगी की गंदी जो बैकग्राउंड है, वो सच्चाई लोगों को बताई भी है। लेकिन क्या आज तक कभी soniagandhi ने सुब्रमण्यम स्वामी के ऊपर कोई भी केस किया हो? कभी भी नहीं। और ना ही राहुल गांधी ने कोई भी केस कि मेरी माँ के अगेंस्ट तुमने इतना कुछ बोला है, मेरे अगेंस्ट इतना कुछ बोला है, कोई भी केस किया जा किया हो। ऐसा क्या है कि सुब्रमण्यम स्वामी के अगेंस्ट ये कुछ नहीं करते। लेकिन मैंने जब भी इस गंदी फैमिली के खिलाफ कोई भी वीडियो बनाई है इनके सच उजागर करने के लिए, वो वीडियोस को डिलीट करवा दिया गया मेरे अकाउंट में से। मैंने अगर 10 वीडियोस बनाई हैं उसमें से 8 डिलीट करवा दी। यूट्यूब ने बोला ये कंटेंट ठीक नहीं है। आप सोचिए कि सुब्रमण्यम स्वामी के पास ऐसा कौन सा कार्ड है, ऐसा कौन सा राज है कि ये उनके खिलाफ कभी केस करते नहीं। उन्होंने इनके खिलाफ, गंदी फैमिली के खिलाफ हजारों केस किए हुए हैं। दोस्तों, यही होता है जब आपको लड़ाई करनी है तो आपको भी सीधे तरीके से नहीं, टेढ़ी उंगली करके ही करनी पड़ती है। और ये गंदा परिवार, फर्जी गांधी जो बने फिरते हैं, ये ना भारत बल्कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल के ऊपर भी बहुत बड़े गुंडे हैं और बड़े-बड़े गुंडों को भी इन्होंने पाल कर रखा हुआ है। और जर्मन शेफर्ड जो जर्मनी में बैठा हुआ है, इन्हीं के गुणगान गाता है, उसे भी पाला हुआ है और करोड़ों रुपए उसकी वीडियोस को वायरल करने के लिए लगाए जाते हैं। और ये परिवार, इस परिवार के ऊपर सवाल जिस जिसने उठाने की कभी भी कोशिश करी, उनके साथ क्या हुआ, या चैलेंज किया इनको, वो इस दुनिया से या तो उठा दिए गए या हमेशा के लिए चुप करवा दिए गए। और उसके बाद दोबारा से किसी ने हिम्मत ही नहीं करी उनको दोबारा से इनके ऊपर कोई भी क्वेश्चन करने की। अब आप सोच के देखिए, पूरे भारत में इन्होंने कौन-कौन सी हरकतें करी हैं। भाई, एक दिन में सबसे ज्यादा केस करने का अगर कोई रिकॉर्ड है तो उत्तराखंड की जो कांग्रेस की सरकार थी उनके नाम पर है, जिन्होंने बाबा रामदेव के ऊपर एक दिन में 135 एफआईआर दर्ज किए थे। एक दिन में आप सोच सकते हैं 135 एफआईआर। और कारण क्या था कि बाबा रामदेव कांग्रेस के ऊपर सवाल उठाते थे, ये गंदी फैमिली के ऊपर सवाल उठाते थे कि आप भारत के खिलाफ, हिंदुओं के खिलाफ, सनातन के खिलाफ काम कैसे कर सकते हो। 135 केस कर दिए और उन्हें भागने के लिए मजबूर किया गया था। अब आपको याद होगा, हिस्ट्री में ले जाता हूं, लाल बहादुर शास्त्री थे, उनका कद बहुत बड़ा हो गया था, गंदी फैमिली बिल्कुल छोटी हो गई थी उनके सामने।
और उन्हें भी जहर देकर कत्ल करवा दिया गया। और लाल बहादुर शास्त्री जी के मरने से किसको फायदा हुआ था, ये मुझे आपको समझाने की जरूरत नहीं है। ये सबको पता है कि कभी भी किसी का भी जो मर्डर का केस होता है उसमें सबसे पहली बात ये देखी जाती है कि इसके मरने से फायदा किसको होगा, और फायदा हुआ इंदिरा गंदगी को। दूसरा आदमी था राजेश पायलट, वो भी soniagandhi के खिलाफ अध्यक्ष पद की के ऊपर खड़ा होने वाला था, पर्चा भरा हुआ था और जयपुर के हाईवे के ऊपर एक ट्रक अचानक से गलत साइड पर आकर उसने उन्हें मार दिया या वो मर गए। ये था राजेश पायलट के साथ, क्योंकि वो सोनिया गंदगी के या इनकी पार्टी के गंदगी फैमिली के खिलाफ खड़ा हो रहा था। जितेंद्र प्रताप जो प्रसाद हैं soniagandhi के अध्यक्ष पद के चुनौतीदार खड़े हो गए और उन्होंने नाश्ता किया कांग्रेस के ऑफिस में। नाश्ता करते ही कुछ ऐसा हुआ कि उन्हें हार्ट अटैक हो गया और उनका निधन हो गया। soniagandhi फिर दोबारा से अध्यक्ष बन गई। राहुल गंदगी के जो विदेशी दोस्त थे 6-7, इनके ऊपर रेप का केस करा, जो है आरोप लगा था, केस भी हुआ और राहुल गंदगी खुद इन्वॉल्व था उस केस में। सुकन्या देवी का तो केस आपको याद ही होगा, मैंने पूरा वीडियो भी बनाया हुआ है उसके ऊपर। सुकन्या और उसका पूरा परिवार कहाँ है आज की डेट में किसी को पता ही नहीं है। और सुकन्या नाम की एक फर्जी लड़की को कोर्ट में खड़ा कर दिया गया कि मैं सुकन्या हूं, मेरे साथ कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, और कोर्ट ने भी बोल दिया राहुल गंदगी बरी किया जाए, इसका कोई कसूर नहीं है। क्या हो गया अगर किसी लड़की का रेप कर भी दिया तो, इनका तो परिवार का यही हाल है। माधवराव सिंधिया के साथ भी ऐसा ही हुआ। antoniamaino यानी कि पोल डांसर के साथ उनकी नाराजगी अक्सर रहती थी। शरद पवार पार्टी छोड़ चुके थे सोनिया गंदगी के कारण और अपनी पार्टी बना चुके थे। माधवराव सिंधिया भी कांग्रेस में रहकर soniagandhi के अध्यक्ष पद को चुनौती देने वाले थे। क्या हुआ, दिल्ली से कानपुर की फ्लाइट में वो जाने वाले थे, साथ में दिग्विजय सिंह थे और मणिशंकर अय्यर, ये दो लोग भी साथ में जाने वाले थे। एकदम से एक फोन आया कि भाई आप दोनों यहां रह जाइए, माधवराव सिंधिया को अकेले कानपुर जाने दीजिए, और वो फ्लाइट कानपुर पहुंची ही नहीं, उन्हें रास्ते से हटा दिया गया।
लेकिन आप ये पवित्र जो है ना, दूध से धुला हुआ ये गंदगी वाला परिवार, इसके ऊपर आप सवाल नहीं उठा सकते। क्यों? क्योंकि ये दूध के धुले हुए हैं, वो तो इनके जो शक्ल है उससे ही पता लग जाता है ये कितने शातिर हैं और कितने दूध के धुले हुए हैं। और इन कांग्रेसियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी समय समय पर गालियां दी हैं, उन्हें मारने की साजिश भी रची है। पंजाब का वो पुल आपको भूला नहीं होगा जब प्रधानमंत्री पंद्रह मिनट तक उस पुल के ऊपर लटके रहे थे और वहीं से वापस मुड़ गए थे। उनके पता लग गया था कि मेरी जान को खतरा है। पूरी प्लानिंग कांग्रेस की गंदी परिवार ने बनाई हुई थी। ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि भाई वो तो दंगई थे, खालिस्तानी, उन्होंने प्रधानमंत्री को मार दिया। लेकिन आप इस पवित्र परिवार पर कोई सवाल नहीं पूछ सकते। ये वीडियो भी मेरा चलने नहीं देंगे, मुझे मालूम है, लेकिन मुझे परवाह नहीं है क्योंकि हमें अपने देश को बचाना है। इस गंदगी वाले परिवार से डर डर कर कब तक जीते रहेंगे। और दोस्तों, लोकसभा में एक प्रश्न हुआ था एक बार, जो प्रणब मुखर्जी ने बताया था कि सोनिया गंदगी ये 27 अप्रैल 1983 को अपना इटालियन पासपोर्ट इसने सरेंडर किया था इटालियन दूतावास में। लेकिन सोचिए, जिसके पास 1983 तक इटालियन पासपोर्ट रहा हो, वो 1980 से लेके 83 तक, बल्कि जब भी वोटिंग हुई है उसमें उसने वोटिंग करी है। यानी कि ये नागरिक भी थी नहीं भारत की, लेकिन वोटिंग करने का इसको हक दिया हुआ था। अब आप सोच के देखिए, ये परिवार ना तो संविधान को मानता है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को मानता नहीं, ये हमारे संस्कृति को मानता नहीं। ये सिर्फ ये बोलता है कि ये जागीर हमारी है, हम कुछ भी कर लें, कोई कानून हमें हाथ नहीं लगा सकता। We are above law, order, कानून, संविधान, कंट्री, संस्कृति, कोई भी हमारे सामने कुछ भी नहीं है। और एक और चीज, राहुल गंदगी सिर्फ एक एमपी था, छोटा सा टुच्चू सा, और वो भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर लेकर वो सारे दुनिया में घूमता फिरता था, पूरे भारत में। जो वायुसेना के विमान होते हैं उसे वो अपने पर्सनल यूज के लिए हमेशा यूज करता था। किस हैसियत से करता रहा है? क्या था वो? एक टुच्चू सा एक एमपी जिसे ना बोलना आता है, ना उसकी सोच में कोई you know एक क्लैरिटी है, कुछ भी नहीं है। लेकिन फैसिलिटीज सारी इन्होंने यूज करी। और भाई बर्थडे मनाने के लिए पूरी फ्लाइट एयर इंडिया की बुक होती थी इनके लिए, जिसमें तीन या चार लोग होते थे। बर्थडे केक काटे जाते थे हवा में जाकर, उसका भट्टा ऐसे नहीं बैठा है। लेकिन आप सवाल नहीं पूछ सकते राहुल गंदगी को और इसकी फैमिली को।
और जो कांग्रेसी हैं, इनको कभी भी सच्चाई सुनना अच्छा ही नहीं लगता, या इनके जो कुकर्म हैं इसके ऊपर अगर आप सवाल उठा लें, इन्हें पसंद ही नहीं है। और ये कांग्रेसी इतने दोगले हैं, इतने नीच हैं कि इतने भ्रष्ट परिवार को बचाने के लिए ये सारा टाइम जिसको बोलते हैं झूठ पे झूठ बोलते रहते हैं, और अगर कोई सच बोलता है तो उसके पीछे पूरा इकोसिस्टम इनका लग जाता है। अब मैं आखिरी क्वेश्चन पूछता हूं, ये जाति की बात बोलते हैं, आप जाति बताइए। प्रियंका गंदगी, तुम्हारी जाति क्या है? तुमने विवाह के समय मौलाना को बुलाया और संसद सदस्य जो शफीकुर रहमान थे उनको इस्लामी जो रवायत होती है उसे निभाने के लिए तुमने क्यों बुलाया था, और अपने पति को तुमने क्रिश्चियन कन्वर्ट करने की जिद क्यों करी थी? तुमने शादी तो करवाई आ, मुसलमान के रीति रिवाज से, हस्बैंड को क्रिश्चियन बना दिया, और जो तुम्हारा कार्यकर कार्यकर्ता जो ऑफिस है दस जनपद, उसमें दो दो मज़ारें बनाई हुई हैं। तुम्हारी जाति क्या है? तुम्हारी माँ की जाति तो मैंने बता दी, बोल्ड डांसर थी। तुम्हारा जो खुद का डीएनए है वो खान फैमिली से आता है, यानी कि वही गंदी परिवार। तभी तुम्हें गंदगी वाला परिवार बोला जाता है, क्योंकि तुम्हारे अंदर खून भी या तो पोल डांसर का है, पता नहीं लगता कि बच्चे किसके हुए, क्योंकि पोल डांसर्स का काम क्या होता है आप सब समझ सकते हैं। ये है इनकी जाति, ये है गंदगी परिवार का सच। और ये दुनिया से पूछते हैं अपनी जाति बताओ, ये बताओ तुम्हारा हक कितना है। और भाई तुमने जो पिछले पंद्रह बीस साल सिर्फ तुमने जो राज किया आखिरी पंद्रह बीस साल में, ये सोनिया गंदगी एंड फैमिली में, तुम्हारे पास कितना धन है? पहले अपने धन का तो बता दो। और वहां पे बेशर्मी से तुमने पर्चा भरा कि नब्बे हजार रुपये है मेरे पास सिर्फ। सोनिया गंदगी बोल रही है मेरे पास सिर्फ नब्बे हजार रुपये हैं। शर्म भी नहीं आती इन्हें झूठ बोलते हुए कि तुमने अरबों रुपए इस देश के खा लिए। और भाई जेठमलानी तुम्हारे बड़े क्लोज थे, उन्होंने रजत शर्मा के शो में आके बोला है फिफ्टीन हंड्रेड बिलियन डॉलर ये कांग्रेस ये खा गए हैं इस देश के, 1.5 ट्रिलियन डॉलर्स। आप समझ सकते हैं 50% ऑफ भारत की जीडीपी ये अकेली पार्टी के पास है, ये इस फैमिली के पास है। ये है इनकी सच्चाई दोस्तों। हमारे से पूछते हैं कि आपके पास पैसे कितने हैं, कमाई कितनी है, एसेट्स कितने हैं और आपकी जाति क्या है। आज इनकी जाति बता दी, अगली बार और क्लैरिटी से और इन्वेस्टिगेशन से आपके सामने आऊंगा। तब तक के लिए जय श्री राम।
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.